Good evening dear friends, आज की इस वीडियो में बात करेंगे Alexander Pope के वर्क जो है, इनकी पोएम जो है the rape of the lock के बारे में। तो ये यूपीएलटी के सिलेबस में ये पोएम है, rape of the lock canto, इसका एक कैंटो दे रखा है इसमें। तो उसके बारे में, उससे रिलेटेड जितने भी Mcqs हैं हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंत में हम Alexander Pope के जो कुछ वर्क्स हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन जो है इसमें, उससे पहले हम थोड़ा सा इनके बारे में जान लेंगे Alexander Pope के बारे में। तो Alexander Pope की बात करें तो ऑगस्टन एज के हैं ये। ऑगस्टन एज यानी कि एटीन्थ सेंचुरी हम बोलेंगे, ठीक। और इनके लाइफ स्पैन की बात करें तो 1688 से लेके 1744 तक रहा है इनका लाइफ स्पैन। 1688 में इनका जन्म हो रखा है कहाँ पे, लंदन इंग्लैंड में। और 1744 में इनकी डेथ हो जाती है कहाँ पे, ट्विकनम करके है, लंदन में ही एक जगह है, तो वहाँ पे उनकी मृत्यु हो जाती है 1744 में। 1688 से रिलेटेड यहाँ पे कुछ पॉइंट्स भी हम बताएंगे। 1688 में ही एक ब्लडलेस रिवॉल्यूशन करके आपने सुना होगा। इसके साथ साथ जॉन बनियन, जिन्होंने दी पिलग्रिम्स प्रोग्रेस करके लिखी थी एलिगरी, तो उनकी मृत्यु होती है कब, 1688 में। 1688 में उनकी मृत्यु होती है, Alexander Pope का जन्म होता है। ये आप ऐसे ही याद कर सकते हैं इसको। तो स्टार्ट करते हैं। Pope was the greatest master of the classical school of poetry in the Augustan age. आप देख सकते हैं यहाँ पे पोप जो थे ग्रेटेस्ट मास्टर थे, कह रहे हैं classical school of poetry in Augustan age. Augustan age बोला जाता है पोप की एज को। तो इस एज की बात करें तो 1701 से लेके 1745 तक ही एज चलती है Alexander Pope की। Alexander Pope की एज के बारे में हमने लास्ट वीडियो में भी बता रखा है। इसको ही एज ऑफ प्रोज भी कहा जाता है। एज ऑफ प्रोज, पोप की एज को क्या कहा जाता है, एज ऑफ प्रोज, ठीक है, एज ऑफ प्रोज इसको कहा जाता है। इसके साथ साथ ऑगस्टन एज के नाम से भी इस एज को जाना जाता है, एज ऑफ प्रोज। और एज ऑफ रीजन जो है, जो डॉक्टर जॉनसन की एज 1745 के बाद जो एज स्टार्ट होती है उसको age of reason, otherwise age, age of sensibility के नाम से जाना जाता है, या बोल सकते हैं डॉक्टर जॉनसन की एज के नाम से भी उसको जाना जाता है। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। अगला पॉइंट जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे, he was born in London 1688, मैंने बताया इसमें 1688 में इनका जन्म होता है। He is known as mock heroic poet. तो किस नाम से जाने जाते हैं, मोक हीरोइक पोएट के नाम से इनको जाना जाता है। इसके अलावा मोक हीरोइक क्या होता है, देखिए mock heroic epic is a parody of a real epic. जो एपिक होता है, जो यानी महाकाव्य जिसको बोला जाता है, उसकी पैरोडी, उसकी नकल, उसी की जो, जो स्टाइल कॉपी करके जो एपिक किया जाता है, यानी कि जिसमें मोक स्टाइल में, मोक हीरोइक स्टाइल में, एक फनी वे में, यानी कि एक रियल एपिक की क्या की जाती है, कॉपी की जाती है, तो उसी को मोक हीरोइक एपिक कहा जाता है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, Mcq जो हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो। और पुरानी वीडियो को भी आप वॉच कर सकते हैं, जैसे कि हमने कैननाइजेशन पे बना रखी है जॉन डन की, इसके साथ साथ कुछ और भी Mcq जो सीरीज है, और इसके अलावा उत्तराखंड एल टी लेक्चरर की तो ऑलरेडी हमने वहाँ पे सीरीज चलाई हुई थी। और इंडियन लिटरेचर से रिलेटेड वीडियोज़ भी हैं, अलग प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको। इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड वीडियोज़ भी आपके लिए अवेलेबल हैं यहाँ पे। तो इसके साथ साथ स्पोकन इंग्लिश तो आपको पता ही है, उसका भी एक अलग से उसकी प्लेलिस्ट है बेसिक लर्नर्स के लिए। MCQs on Pope's Rape of the Lock canto first करके आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें rape of the lock is a, तो पहला क्वेश्चन है rape of the lock is a क्या है, एपिक पोएम है कि मॉक एपिक पोएम है, बैलेड है, नोवेल है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, क्या बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप अपना स्कोर भी ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो ये टेन एम सी क्यूज हैं, इसके साथ साथ जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको मैं बताते हुए चलूँगा। दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं, पोप is a, तो पोप क्या है एक, ठीक है, न्यू क्लासिकल पोएट हैं कि एलिजाबेथन पोएट हैं, रेस्टोरेशन पोएट हैं, रोमांटिक पोएट हैं। तो ये चार ऑप्शन हैं, इसमें से आपको करेक्ट आंसर यहाँ पे बताना है। तो करेक्ट आंसर हम यहाँ पे बताने जा रहे हैं, न्यू क्लासिकल पोएट हैं। पोप क्या है, न्यू क्लासिकल पोएट हैं। Alexander Pope की बात चल रही है यहाँ पे, ठीक है। तो न्यू क्लासिकल किस एज को बोला जाता है आपको पता होगा। अगर रिनेसा पीरियड के बाद की बात करें, यानी कि रिनेसा पीरियड कहाँ पे समाप्त हो जाता है, 1660 पे, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट होता है, 1485 से अगर हम इसको स्टार्ट करें, ये अर्ली रिनेसा पीरियड यहाँ 1485 से आप इसको मान सकते हैं, कहाँ तक, 1558 तक। 1558 से जैसे कि आपको पता है एलिजाबेथन एज भी स्टार्ट होती है, तो यहाँ फिफ्टीन सेंचुरी से अगर आप मानते हैं तो 1660 तक का पीरियड आप इसको रिनेसा पीरियड के नाम से जाना जाता है। और 1660 के बाद की बात करें जहाँ से रेस्टोरेशन एज स्टार्ट होती है, आपको पता है रेस्टोरेशन रिस्टोर मोनार्की रिस्टोर होती है, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है पुरानी वीडियोज में। तो 1660 से लेके 1785 तक का जो पीरियड है इसको ही क्या कहा जाता है, न्यू क्लासिकल एज कहा जाता है, ठीक है। न्यू क्लासिकल जो एज है तो यहीं पे पीरियड न्यू क्लासिकल पीरियड इसी जो लाइफ जो हमने यहाँ पे सॉरी लाइफ स्पेन नहीं, इसको हम बोलेंगे एक टाइम पीरियड जो हमने यहाँ पे दिया 1660 से लेके 1785 तक का, इसको न्यू क्लासिकल पीरियड कहा जाता है। तो इसी में रेस्टोरेशन एज भी आती है। और बात करें तो एलिजाबेथन पोएट तो ये है नहीं, एलिजाबेथन हमने बताया 1558 से 1603 तक रहते हैं। तो इसके बाद रेस्टोरेशन पोएट तो है नहीं, रेस्टोरेशन 1660 से लेके 1700, 1700 में समाप्त हो जाती है। तो पोप की एज तो 1701 से लेके 1745 तक हमने बताया था, ठीक। तो ये कौन सी ऑगस्टन एज, ऑगस्टन एज को ही पोप की एज कहा जाता है। तो न्यू क्लासिकल पीरियड यहाँ पे पोएट इनके लिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे होगा, ठीक है। रोमांटिक एज तो आपको पता है 1798 से स्टार्ट होती है, तो ये तो बाद में, यानी कि 1798 ये तो बाद में है, ऑगस्टन एज के बाद आती है एज ऑफ रीजन, तब जाके आपका रोमांटिक एज स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन एक करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए यहाँ पे, <clears throat> who said Pope if Pope be not a poet where is poetry to be found. तो किसने कहा था ये, ये कोटेशन किसने कहा था? अगर पो-, पोप पोएट नहीं होते तो पोइट्री कहाँ होती, ठीक है। तो वर्ड्सवर्थ या टी एस एलियट, इसके अलावा डॉक्टर जॉनसन, हेजलिट। तो ये कथन किसका है? डॉक्टर जॉनसन ने कह रखा है, सैमुअल जॉनसन, जिन्होंने कि डिक्शनरी भी लिखी थी, आपको पता है, डिक्शनरी कंपाइल की हुई थी। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए यहाँ पर, who is the heroine of the rape of the lock. Rape of the lock की हीरोइन कौन होती है? रेप ऑफ the lock जो कि इनका मोक एपिक पोएम है, किसकी? Alexander Pope की। तो इसमें हीरोइन कौन होती है? तो हीरोइन इसमें कौन है? करेक्ट आंसर की बात करें तो बेलिंडा है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए यहाँ पे, the rape of the lock की बात करें, the rape of the lock revised edition है। तो रिवाइज्ड एडिशन जो था इसका रेप ऑफ द लॉक का, यानी कि जब 1717 की बात करें, ठीक है, रिवाइज्ड एडिशन, तो उसमें कितने कैंटोज थे इसमें? तो इसमें बाद में कितने कैंटोज थे? 5 कैंटोज इसमें टोटल थे, ठीक है, 1717 की बात करें तो। नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देखिए friends, Pope's the rape of the lock is a satire on. Pope का जो रेप ऑफ द लॉक है वो सटायर है किस पे? The fashion of playing cards, family feuds, the fashion of going clubs और द कंटेम्प्रेरी एरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी। तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सटायर किस पे है? द कंटेम्प्रेरी जो एरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी है उस पे ये सटायर है, ठीक है, रेप ऑफ द लॉक जो है Alexander Pope का। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, who said the proper study of mankind is man. तो किसने कहा है, कथन किसका है? तो ये Alexander Pope का है, आपको पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये 7 क्वेश्चन तो यहाँ पे ये रहे, ठीक। इसके अतिरिक्त जो क्वेश्चन थे वो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे अब किसके माध्यम से, जितने भी हमारे मतलब जो वर्क्स हैं उनके साथ साथ हम उन क्वेश्चन को डिस्कस करते हुए चलेंगे।
तो यहाँ पे क्वेश्चन के साथ साथ मैं बता दूँ कि जो इनके वर्क हैं, पहले वर्क्स के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन में हमने जैसे कि आपको बताया मोक हीरो एपिक के बारे में बताया था, पैरोडी किसकी होती है, रियल, जो रियल एपिक होता है उसकी पैरोडी है। और rape of the lock के लिए, लिए हमने एक और पॉइंट जो अभी लास्ट में डिस्कस किया, कितने कैंटोज हैं, फाइव कैंटोज हैं। और किस में लिखा है इसको, इस rhyme rhyme royal heroic couplet close couplet ऐसे करके भी क्वेश्चन बनता है। तो ये हीरोइक कपलेट में इसको लिखा गया है। और इसकी जो हीरोइन की बात करें तो बेलिंडा है। ये जितने भी अब क्वेश्चन हमने डिस्कस किए उनके बारे में थोड़ा सा एक बार फिर से हम बताते हुए चल रहे हैं। और Alexander Pope के बारे में बात करें तो इनका एक कोटेशन था, true wit is nature, true wit is nature to advantage dressed, what oft was thought but never so well expressed. ये कोटेशन जो है लास्ट टाइम जो है एग्जाम में आई हुई थी, तो इस क्वेश्चन को आपको ध्यान रखना है। What oft was thought but never so expressed, ये किसने कह रखा है, पोप का ही है कथन, ठीक है। बात करें यहाँ पे जो पोप के वर्क्स हैं तो उन वर्क्स, वर्क्स के बारे में बात कर लें थोड़ा सा। तो उसमें rape of the lock जो है हमने ऑलरेडी बताया है सेवनटीन हंड्रेड ट्वेल्व से लेके फोर्टीन तक का है ये। इसके बाद बात करें तो एसे ऑन क्रिटिसिज्म करके है इनका एक, और, अ, पेस्टरल्स करके भी इनका एक वर्क है, पेस्टरल सेवनटीन जीरो नाइन करके। और नेक्स्ट वर्क की बात करें तो इन्होंने लिखा है, जो बात करें एन एसे ऑन मैन करके इनकी एक पोएम है, एन एसे ऑन मैन। इसका टाइटल तो एन एसे है, लेकिन ये क्या है, पोएम है। तो एन एसे ऑन मैन करके है। इसमें कितने एपिस्टल हैं ये क्वेश्चन बनता है, how many epistle in an essay on man of Alexander Pope. तो फोर एपिस्टल हैं इसमें, फोर एपिस्टल्स हैं किसमें, एन एसे ऑन मैन में। इसके अलावा डंसियार्ड भी लिखा था इन्होंने, और ट्रांसलेशंस इन्होंने किया था किसका, होमर का जो ओडिसी है, होमर का जो ओडिसी है उसका ट्रांसलेशन भी इन्होंने किया हुआ है। और इसके साथ साथ होमर का जो एलियट करके है, इलियाड, उसका भी इन्होंने ट्रांसलेशन किया हुआ है फ्रेंड्स। तो अब जो rape of the lock है इसके बारे में थोड़ा सा और बताएँ तो फाइव तो इसमें कैंटोज हैं और मोक हीरोइक पोएम हमने बताया। इसके साथ साथ ही मास्टरपीस के नाम से भी जाना जाता है किसका, Alexander Pope का मास्टरपीस, ठीक है। मैग्नम ओपस, जिसके लिए एक वर्ड यूज किया जाता है क्या, मास्टरपीस के लिए मैग्नम ओपस। तो बात करें तो इसमें जो लॉक ऑफ हेयर बोल सकते हैं, जो लॉक ऑफ हेयर किसका, अराबेला फर्मर का, एक यंग प्रेटी गर्ल होती है तो उसको काट दिया जाता है किसके द्वारा, लॉर्ड पीटर के द्वारा। तो बोल सकते हैं Lord Peter cut a lock of hair from the head of the young pretty girl. क्या नाम है उस प्रेटी गर्ल का, एराबेला फर्मर। तो इस पॉइंट को आपको नोट डाउन करना है, अराबेला फर्मर।
करके एक यंग प्रिटी गर्ल है, तो उसकी लॉक को काट दिया जाता है। तो अब अब इसी से आप इस चीज़ को समझिए, यानी कि जो लॉक है, rape of the lock, lock का मतलब है यहाँ पे क्या, हेयर, यानी कि जो बोला जाता है चुटिया टाइप की एक, ठीक, उसको काट दिया जाता है। तो इसलिए इसका नाम क्या है, रेप ऑफ द लॉक। तो यानी कि कहने का मतलब है, इसका टाइटल से ही देख सकते हैं आप, एक फनी टाइटल इसको दिया गया है, इसलिए इसको मोक हीरोइक एपिक भी कहा जाता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, और इससे Alexander Pope की बायोग्राफी और जो जितने भी पॉइंट्स बच गए हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.